तेजी से बढ़ रहे करोणा संक्रवन के बीच बकसर रेलवे प्रसाशन का बड़ी लापरवाही सामने आई है बकसर के रेलवे स्टेशन पर बनाएगे कोवीड-19 जांच केंद्रों में बगयर जांच कराये 200 से अधिक यात्वी भाग निकले जिसके बाद रेलवे स्टेशन पर तहकीकात करने के लिए जिला अधिकारी और स्पी नीरचकुमार सिंग समेथ कई अधिकारी पहुँचे बता दे कि देश में बढ़ते करोणा को देखते हुए बकसर जिला प्रसाशन कई तरह के हत्कंडे अपना रहे हैं उनके बावजूद भी लोग सदर्टा नहीं बरत रहें जिससे एक बड़ा खत्रा पैदा हो सकता है भारत पाकिस्तान के युद में शहीद हुए लांस नाइक अलबर्ट एका की पतनी बलमदीना कनीदन हो गया उन्होंने बीती रात गुमला के चैनपूर में आकरी सांस ली आपको बता दे कि अलबर्ट एका की पतनी बलमदीना का स्वास खड़ाप चलो था गौर तलबे की महज 29 वर्ष की आयू में परंबीर चक्र से सम्मानित अलबर्ट एका ने दुश्मन मुल्क पाकिस्तान की सनिकों को ना को निचने चबवाने को मजबूर कर दिया था उनकी वीर गाता जार्कन ही नहीं बलकि देश भर में अत्यंत आदर और समांग से गाई जाती हैं परंबीर अलबर्ट एका का घरम पत्ती स्वार्गिये लानम दीना एकाजी का अधिन निधन हो गया उससे हमें बहुत दुख हो रहा है कहें कि इतना बड़ा देश के लिए हमारे प्रंबीर अलबर्ट एकाजी 1971 में सहीद हुए थे और उनके जल्दे हमारे गाउं में काफी पिकास हो रहा है काक्राइब झाले ये कि अक्राइब